Hello friends, welcome to the CSE। मैं राहुल चौधरी आपके लिए लाया हूँ current affairs सीरीज़। आइए देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, which among the following authors has published the book the Ickabog? Dan Brown, J K Rowling, George R R Martin, Stephen Stephenie Meyer. आइए जानते हैं पहला आंसर। आंसर है बी, जे के रोलिंग, जो हैरी पॉटर सीरीज़ के लिए फेमस हैं। इन्होंने अभी अभी नई बुक लॉन्च की है इकाबॉग, जिसके पहले पांच चैप्टर अभी उन्होंने ऑनलाइन रिलीज़ किए हैं और इसका पेपर बैग जो आएगा, पेपर बैग बुक आएगा, वो नवंबर में आएगा। इसका आंसर है बी, जे के रोलिंग। फेमस है बच्चों में। सात सीरीज़ आई थी पिछले बार हैरी पॉटर्स की। अब देखते हैं ये वाली सीरीज़ का कैसा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has decided to maintain a state health register of all citizens? अभी कोविड नाइन्टीन के कारण अ, सभी स्टेट्स में कोरोना फैल गया है, जिसके कारण स्टेट हेल्थ रजिस्टर बनाने का कुछ राज्यों ने डिसाइड किया है, जिसमें से अभी इस क्वेश्चंस में देखते हैं इसमें आंसर क्या है। पहला ऑप्शन है आसाम, सेकंड ऑप्शन है महाराष्ट्र, थर्ड कर्नाटका और फोर्थ है दिल्ली। आइए इसका सही आंसर देखते हैं। सही आंसर है कर्नाटका। कर्नाटका अपने अलग-अलग राज्यों से, जैसे महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, इन सब राज्यों से कोविड नाइन्टीन स्प्रेड ना हो, फैले ना, उसके कारण उन्होंने अभी रोक लगा दिया है और बा-, बाकी अट्ठाईस मई को ये वाला कैबिनेट में इन्होंने डिसीजन लिया है। कर्नाटका का लोकेशन हमारे इंडिया के में आप देख सकते हैं, रेड में जो मार्क है, इसके नेबरिंग स्टेट्स हैं महाराष्ट्र, गोवा, अरुणाचल आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरला। कर्नाटका के सीएम है येदियुरप्पा और गवर्नर है वाजूभाई वाला। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी जम्मू कश्मीर की जो परिसीमा है पार्लियामेंट्री और असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की, उसकी परिसीमा तय करने के लिए पांच लोगों की मेंबरशिप बनाई है, जिसमें से अभी इस ऑप्शन में, इस क्वेश्चंस में आपको जानना है कि कौन है जिसका नाम उस पैनल में है। तो पहला ऑप्शन है फारूक अब्दुल्ला, सेकंड ऑप्शन है उमर अब्दुल्ला, थर्ड ऑप्शन है महबूबा मुफ्ती और फोर्थ ऑप्शन है गुलाम नबी आज़ाद। इसका सही आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, फारूक अब्दुल्ला। ये उस फाइव मेंबर पार्लियामेंट्री कमेटी में से हैं और फारूक अब्दुल्ला पहले सीएम भी रह चुके हैं जम्मू कश्मीर के। बाकी नाम आप देख सकते हैं यहाँ पे।
सेकंड क्वेश्चन है, इसके बाद का क्वेश्चन है वेटरन पॉलिटन पॉलिटिशियन अजीत जोगी, जो अभी अभी उनका निधन हुआ है चौहत्तर साल की उम्र में, वो किस राज्य के सीएम रह चुके हैं, पहले सीएम? ऑप्शन है झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मध्य प्रदेश। इसका सही आंसर है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ जो राज्य है इसके पहले सीएम अजीत जोगी रहे हैं। इसके करंट सीएम अभी देखते हैं कौन है। इसका लोकेशन देखिए आप, छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर और करंट सीएम अभी हैं भूपेश बघेल जी, जो अभी करंट सीएम है। आपसे एक क्वेश्चन है, इसके अब मैंने आपको फर्स्ट सीएम बताए हैं अजीत जोगी और थर्ड सीएम बताए हैं भूपेश बघेल। आपको सेकंड सीएम बताना है, सेकंड सीएम कौन है, कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा। आइए देखते हैं next question. Which state had demanded a COVID nineteen negative certificate from people arriving through rail, road और एयर? ऐसा कौन सा राज्य है जिसने रेल, रोड और एयर से आने वाले लोगों से नेगेटिव सर्टिफिकेट मांगा है कोविड नाइन्टीन का? ऑप्शंस है केरला, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा। और आंसर है गोवा। गोवा वो राज्य है जिसने अभी नेगेटिव सर्टिफिकेट मांगा है। कोई भी अगर बाहर से आता है उस राज्य में तो कोविड नाइन्टीन का नेगेटिव सर्टिफिकेट लेकर आए तभी एंटर हो सकता है। गोवा का जो आप लोकेशन देख सकते हैं, ये रेड में जो मार्क दिख रहा है ये सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट है इंडिया का, इसलिए इतना छोटा दिख रहा है पूरे इंडिया में। आप उसकी लोकेशन के लिए मैं ये लगा देता हूँ। और इसके जो सीएम है, सीएम का नाम है प्रमोद सावंत, आप फोटो देख रहे हैं, और गवर्नर है सत्यपाल मलिक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the new chief executive officer and managing director of Wipro? Option है Rishad Premji, Thierry Delaporte, Mark Paulo और हेनरी सैंचेट। आइए आंसर देखते हैं। आंसर है थियरी डेलापोर्टे। दिल्ली थियरी जी ने अभी रिशद प्रेमजी को सरपास करते हुए अभी ये पदभार संभाला है। सी और एम, सी ओ और एम डी दोनों अपॉइंट हुए हैं वो, और वो अपना पदभार संभालेंगे छः जुलाई से, छः जुलाई दो हज़ार बीस। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवन्थ क्वेश्चन है, which among the following is the only nation to report a marginal rise in crude steel output in April twenty twenty? जैसे कि आप जानते हैं कि अभी कोरोना के कारण सभी इंडस्ट्री का प्रोडक्शन अभी रुक गया है, लगभग रुक ही गया है। तो अभी भी ऐसा एक देश है जो उसमें अभी भी मार्जिनली ही सही थोड़ा बढ़ा रहा है अपना प्रोडक्शन क्रूड स्टील प्रोडक्शन में। और ऑप्शन है जापान, यूएस, चाइना और कोरिया।
इसका आंसर देखते हैं। आंसर है चाइना। चाइना ने, चाइना अब अगर जानते नहीं हो तो मैं बताना चाहूँगा कि लार्जेस्ट क्रूड स्टील प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में, और इसने अभी फ़िलहाल अप्रैल में जो प्रोडक्शन किया है वो eighty five, eighty five point zero three metric ton steel किया है, जो लास्ट ईयर 84.75 था, उससे मार्जिनली मगर बढ़ा के ही प्रोडक्शन किया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the new name of NASA's W F I R S T Hubble telescope. Hubble telescope सितारों की खोज के लिए इंस्टॉल किया गया था कई साल पहले, और उसको अभी नया नाम दिया है नासा ने। ऑप्शन है Nancy Grace Roman, James E Webb, Thomas O Paine और रिचर्ड एच ट्रोली। इसका आंसर देखते हैं। आंसर है Nancy Grace Roman. Nancy Grace Roman जो नासा की फर्स्ट चीफ एस्ट्रोनॉमर रह चुकी हैं, और ये जो हबल टेलीस्कोप है ये 30 साल पहले इंस्टॉल किया गया था, और W F I R S T का फुल फॉर्म है wide field infrared survey telescope. आप इसका इमेज देखिए, ये इमेज है। इमेज मैं इसलिए लगा देता हूँ ताकि थोड़ा सा आपको आइडिया हो कि कैसा ये दिखता है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the country in which A S I आर्टि, हमारे यहाँ का जो सर्वे करते हैं archaeological, A S I archaeological survey of India has discovered monolithic sandstone Shivalinga from ninth century. 1100 साल पहले शिवलिंगा इन देशों में भी मतलब बनाए गए हैं, मंदिरों में भी इंस्टॉल बनाए गए हैं, लगाए गए हैं। पहले मंदिरों में पूजा होता था, हिंदू धर्म का इतना प्रचार प्रसार हो चुका था उस समय में 1100 साल पहले। आइए जानते हैं कौन सा देश होगा। इसके ऑप्शन है कंबोडिया, वियतनाम, इंडोनेशिया और मलेशिया। और आंसर है, इसका आंसर है वियतनाम। ये इसका इमेज है और ये देखिए, आपको मैं इमेज वापस दिखा देता हूँ। ये अभी खुदाई में पाया गया है, देखिए कितना प्रिजर्व फॉर्म में है, अभी मिला है। वियतनाम में पाया गया है, नाइन, नाइन्थ सेंचुरी शिवलिंगा है। और ये टेंपल कॉम्प्लेक्स का नाम है चाम टेंपल कॉम्प्लेक्स, जो माई सन सेंचुरी है वियतनाम में। अब हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन है, who has signed an order to regulate social media platform. Social media को रेगुलेट करने के हिसाब से अभी एक ऑर्डर जारी किया गया है, वो किस, किसने साइन किया है, किस देश के नेता ने साइन किया है? ऑप्शन है Donald Trump, Narendra Modi, Angela Merkel और किम जोंग उन। और आंसर है डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप है जिन्होंने अभी ये ऑर्डर जारी किया है ताकि गवर्नमेंट सोशल मीडिया को रेगुलेट कर सके, उस पर थोड़ा सा लगाम कर सके। कुछ भी आजकल आ जाता है तो उसको ध्यान में रखते हुए उन्होंने ऑर्डर जारी किया है। ये 28 मई को ही जारी किया है। बहुत रिसेंटली सारी न्यूज़ है जो मैंने क्वेश्चंस आपके लिए बनाए हैं। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा और आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।